नमस्कार दोस्तों मैं शिवम मिश्र आप सबका स्वागत करता हूं CGS के आपके अपने YouTube channel पे CGS coaching, और साथ ही साथ अगर ये वीडियो आप देख रहे हो हमारे फेसबुक पेज के ऑफिशियल पेज पे, तो आप सबका स्वागत है आपके अपने फेसबुक पेज पे CGS coaching के ऑफिशियल पेज पे। और दोस्तों ये वीडियो बेसिकली बहुत खास है, और खास इसलिए है क्योंकि ये वीडियो संबंधित है बेसिकली bihar stet के जो एग्जाम्स आए हुए हैं बिहार राज्य के अंदर, जो माध्यमिक एक तरीके से हम बोलें शिक्षक अर्हता परीक्षा है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है सेकेंडरी लेवल की, और साथ साथ जो सीनियर सेकेंडरी लेवल की, यानी कि क्लास 9th और 10th के लिए और साथ में 11th और 12th के लिए, दो के लिए जो है आपके पात्रता परीक्षा आयोजित होने वाली है। उसके लिए ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं। आप सब बच्चे जो बिहार से संबंधित हैं, जो बिहार में आवासित हैं, उन सब बच्चों के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो कि सालों के गैप पे आई है और आगे भी अगले कई सालों के बाद ये आने वाली है। तो निश्चित रूप से बहुत सारे बच्चों के मेरे पास मैसेजेज आए हैं और हमारे अलग अलग जो नंबर्स हैं, आपके सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म्स हैं, जो मोबाइल नंबर्स हैं, व्हाट्सएप नंबर्स हैं, उन सब पर लगातार कॉल्स और मैसेजेज हम लोग रिसीव कर रहे थे काफ़ी दिनों से। तो हम शुरू में तो इंटरेस्टेड नहीं थे इस वैकेंसी को लेके या इस पे चर्चा करने को लेके, सीधे सीधे अगर मैं बात कहूँ, क्यों? क्योंकि हमारी व्यस्तता इस समय नवोदय विद्यालय के एग्जाम्स में ज़्यादा थी और ज़्यादा है भी, अभी भी हम लगे हुए हैं उसको परीक्षा को ठीक तरीके से बच्चों की तैयारी हो सके उसके प्रयास में। हालांकि बट चूँकि स्टूडेंट्स इंपॉर्टेंट हैं और आप सब बच्चे बहुत सारे हमारे साथ यूट्यूब पे और तमाम जगहों पे जुड़े हुए हो जो कि बिहार से बिलोंग करते हैं, तो निश्चित रूप से आप सबके लिए इस वैकेंसी की थोड़ी सी डिटेल्स मैं यहाँ पे पहले शेयर कर दूं आप लोगों के साथ। जो बच्चे अभी तक अवेयर नहीं है इस फॉर्म को लेके, वो जरूर अपना फॉर्म भर लें। अभी भी परीक्षा की तिथि बाकी है और इसमें क्या क्या कैसे कैसे चीज़ें हैं एक बार को देखते हैं। तो इस वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा और बाद में अगर वीडियो आपको ठीक लगती है और आपको लगता है कि पूरी सूचनाएं एक साथ आपको मिल चुकी हैं इस वीडियो के अंदर, तो जो भी दोस्त आपके होंगे, जो भी बच्चे होंगे जो एलिजिबल होंगे इस एग्जाम के लिए, आप उनके साथ इसको शेयर करिएगा, क्योंकि आप जानते हो शेयरिंग is caring. अगर आप दूसरे की मदद करते हो तो ईश्वर आपकी मदद अवश्य करता है। तो सूचना सबको मिलनी चाहिए, कोई बच्चा परीक्षा का फॉर्म भरने से वंचित ना रहे, ये जिम्मेदारी फिर आपकी एक भले मानस के रूप में बनती है। तो मैं अपनी जिम्मेदारी पूरी करता हूं, आप अपनी जिम्मेदारी पूरी करेंगे, इसी आशा और विश्वास के साथ आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए ये वीडियो जो है दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया, तो इस वीडियो का संदर्भ क्या है पहले देख लीजिएगा। इसका संदर्भ है बेसिकली बिहार का जो एस स्टेट का एग्जाम हो रहा है। अब यहाँ पे एस स्टेट का मतलब स्टेट टीचर एलिजिबिलिटी नहीं है, यहाँ पे कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि ये एक तरीके से सीनियर और सीनियर सेकेंडरी जो एलिजिबिलिटी टेस्ट होते हैं उसके लिए है। यानी कि ये जैसे हम सीटेट की परीक्षा देते हैं क्लास 1 to 8 के टीचर बनने के लिए, उसके ऊपर की बात हो रही है, जिसमें कि दो सेक्शन बनते हैं। देखिएगा, एक बन जाएगा माध्यमिक जो शिक्षा वर्ग है, ठीक है, माध्यमिक का, और एक बन जाएगा आपका उच्च माध्यमिक का, जिसको आप सीनियर सेकेंडरी भी कह सकते हो इंग्लिश में। तो ये हो जाएगा उच्च माध्यमिक वर्ग का। अब जो माध्यमिक वर्ग है देखिएगा, इसमें 9th and 10th class आ जाती है आपकी, 9th और 10th class आ जाती है। और जो उच्च माध्यमिक वर्ग है इसमें क्या आ जाएगी बच्चों, 11th and 12th class आ जाएगी, ठीक। तो ये दो अलग अलग वैकेंसीज के लिए, दो अलग अलग भर्तियों के लिए ये आपकी परीक्षा जो है आयोजित होने वाली है। अब इसमें देखिएगा अगर कि जो माध्यमिक परीक्षा होने वाली है, इसको इन्होंने नाम एक तरीके से दे दिया पेपर 1। अब इसको आगे हम जब पेपर 1 कहेंगे तो आप समझ जाएंगे कि हम बात कर रहे हैं किसकी, हम बात कर रहे हैं माध्यमिक शिक्षा की, हम बात कर रहे हैं एक तरीके से माध्यमिक शिक्षक भर्ती की। क्लियर हुआ? और यानी कि जो वर्ग 9 और 10 के लिए, यानी कि कक्षा 9 और कक्षा 10 में जो शिक्षक नियुक्त होंगे हम उनकी बात करेंगे तो हम पेपर 1 की बात करेंगे STET के अंतर्गत। और अगर हम बात करेंगे मान लीजिए उच्च माध्यमिक वर्ग की, यानी कि कक्षा 11 और कक्षा 12 की, वर्ग 11 और वर्ग 12 की बात करेंगे तो उसको हम पेपर 2 के नाम से यहाँ पे संबोधित करने वाले हैं आगे आने वाले संदर्भों में, अलग अलग रेफरेंसेज में। ठीक बात। अब आगे देखिएगा, अगर हम बात करें कि जो ये माध्यमिक शिक्षा वर्ग है इसमें कौन कौन सी एक तरीके से अच्छा, इस परीक्षा को आयोजित कौन कर रहा है देखिएगा, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, बिहार जो विद्यालय समिति है, विद्यालय परीक्षा समिति, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, ठीक है, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा ये परीक्षा आयोजित की जाती है। और इसका जो एक तरीके से मुख्यालय है कहाँ है, पटना में है, जो कि राजधानी है हमारी। ठीक है। अब इसमें आप देखेंगे कि इसको परीक्षा को पूरे को एक साथ कंबाइन करके बोलते हैं तो हम क्या बोलते हैं, एस्टेट बोलते हैं, बिहार एस्टेट। एस्टेट का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा। तो इसका मतलब यहाँ पे देखेंगे आप माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा, यानी कि सेकेंडरी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, इसको आप कह सकते हैं। अब इस पे देखिएगा कि टीजीटी में जो सब्जेक्ट्स हैं टोटल अगर हम देखें तो 7 अलग अलग सब्जेक्ट्स में परीक्षा आपकी होने वाली है। 7 अलग अलग सब्जेक्ट में टोटल भर्तियों की यहाँ पे संभावित जो है भर्तियां निकाली गई हैं। 7 अलग अलग सब्जेक्ट्स में टोटल कौन कौन से सब्जेक्ट हैं देख लेते हैं। देखिएगा तो एक तो अंग्रेजी भाषा हो जाएगी, अंग्रेजी विषय हो जाएगा जो पढ़ाना है 9-10 में, उसके लिए टीचर्स की भर्ती होनी है। इसके अतिरिक्त गणित है, विज्ञान है, ठीक है, तो गणित यानी कि मैथ्स की हम बात कर लेते हैं, विज्ञान यानी कि साइंस की हम बात करेंगे, इसमें इसकी वैकेंसीज भी हैं। इसके साथ साथ आप देखेंगे तो सामाजिक विज्ञान, हिंदी और संस्कृत जो सामान्य विषय हैं, जो कि केवीएस में भी, नवोदय विद्यालय में भी, डीएसएसबी में भी, और जो स्टेट की परीक्षाएं हैं यूपी टीजीटी में भी, मतलब कि जो क्लास 9th और 12th में विषय पढ़ाए जाते हैं, बोर्ड अलग अलग होते हैं लेकिन विषय तो लगभग लगभग कोर करिकुलम के अंदर सेम ही होते हैं, आप जानते हैं। तो अंग्रेजी हो गई, गणित हो गई, विज्ञान हो गया। अब इसी तरीके से क्या हो जाएगा, सोशल साइंस या कि सामाजिक विज्ञान उसको आप कह सकते हो, तो सामाजिक विज्ञान हो जाएगा। इसके अतिरिक्त आप देखेंगे तो हिंदी भाषा भी हो जाएगी और संस्कृत भी हो जाएगी, क्योंकि हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी तीनों ही भाषाएं पढ़ाई जाती हैं हिंदी भाषी प्रदेशों में, तो हिंदी संस्कृत भी हो जाएगा और साथ में एक भाषा आपकी क्या हो जाएगी, उर्दू भाषा हो जाएगी। तो ये टोटल देखेंगे आप तो भाषा के ही विषय उपलब्ध हो जाएंगे आपको 4, ठीक है, अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत और उर्दू, और बाकी 3 विषय उपलब्ध हो जाएंगे आपको मैथमेटिक्स, साइंस और सोशल साइंस, ठीक है। अब इसके अंदर देखो वैकेंसीज की संख्या लगभग लगभग जो प्रस्तावित है, कितने पद प्रस्तावित हैं अगर हम बात कर लें तो अच्छी खासी संख्या है, 5054 पद हैं आपके टोटल, 5054 किसमें, इंग्लिश में। गणित में भी उतने ही हैं, 5054 पोस्ट हैं इसमें जो एडवर्टाइज की गई हैं। विज्ञान में देखें अगर तो विज्ञान में भी आपके पास टोटल जो है 5054 पोस्ट हैं। अगर हम बात करें हिंदी में तो हिंदी में टोटल कितनी है, तो हिंदी में अगर हम बात करेंगे देखिएगा या पहले सामाजिक विज्ञान में देखें तो यहाँ पे भी लगभग बराबर पद हैं, ठीक है। <clears throat> तो ये चारों ही में लगभग बराबर पद हो गए, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान। अच्छा, हिंदी में देखेंगे तो इसकी तुलना में कम पद है, यानी 3000 टोटल पद यहाँ पे प्रस्तावित हैं। संस्कृत में और कम पद हैं तो 1054 पोस्ट हैं यहाँ पे जो खाली हैं, जो भरी जाएंगी, और 1000 पद जो है आपको मिलेंगे कहाँ पे, उर्दू में। तो टोटल पदों की संख्या बच्चों अगर आप देखेंगे तो ये हो जाती है 25,270। अब जो बच्चे थोड़ा सा इसको समझना चाह रहे हैं तो उसको आप इसको एक और टर्म में दे देता हूँ, आप इसको टीजीटी समझ सकते हैं, या टीजीटी से ऊपर हो गया एक तरीके से। टीजीटी तो 6 से 8 तक के लिए हो जाता है, लेकिन कई जगहों पे 9th and 10th की क्लासेस भी उनको दे दी जाती हैं। और इसको आप पीजीटी समझ सकते हो, इसमें तो कोई डाउट है नहीं, ठीक है। ये पीजीटी की पोस्ट एक तरीके से हो जाएगी। अब पीजीटी में चलते हैं, यानी पेपर 2 में चलते हैं, तो देखते हैं कि इसमें कितने विषय हैं। तो कुल विषयों की संख्या इसमें आप देखेंगे तो हो जाएगी कितनी, यहाँ पे भी 7 विषय हो जाएंगे। तो पहला विषय यहाँ पे क्या है हमारे लिए, मान लीजिए हम देखें अंग्रेजी है, यहाँ पे भी इंग्लिश है। सेकेंड लैंग्वेज, सेकेंड सब्जेक्ट देख लेते हैं तो गणित यहाँ पे भी है, गणित की भी वैकेंसीज है यहाँ पे। तीसरे यानी कि मैथ्स की, तीसरे अगर विषय की बात करें तो साइंस के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, जैसे हम बात करें उनकी वैकेंसी ज़्यादा है, आर्ट्स के सब्जेक्ट्स की वैकेंसीज इसमें नहीं है, अंग्रेजी भाषा को अगर हम छोड़ दें तो नहीं है। बाकी सब के सब जो हैं गणित और विज्ञान से संबंधित विषय यहाँ पे उपलब्ध हैं, जिसमें कि भर्तियां निकली हुई हैं। तो अंग्रेजी हो गई, गणित हो गया, भौतिकी हो गया, भौतिकी यानी कि फिजिक्स है ना। और इसी तरीके से आप देखेंगे केमिस्ट्री यानी कि रसायन विज्ञान के अंदर भी पोस्ट है, इसमें प्रस्तावित भर्तियां प्रस्तावित हैं। पांचवें नंबर पे आप देखेंगे तो इसमें आपको प्राणी शास्त्र यानी कि जिसको आप जूलॉजी कहते हो उसके विषय के अंतर्गत भी वैकेंसीज आपको मिलेंगी। साथ ही साथ हम बात कर लेते हैं इसमें वनस्पति विज्ञान की यानी कि बॉटनी जिसको आप कहते हैं। ये दोनों ही सब्जेक्ट्स हम पढ़ते हैं जब साइंस टीजीटी लेवल पे तो एक साथ हो जाते हैं। यहाँ पे जब हम विज्ञान पढ़ेंगे तो इसमें हम जूलॉजी भी पढ़ेंगे, बॉटनी भी पढ़ेंगे, फिजिक्स और केमिस्ट्री भी पढ़ेंगे। यही चीज आगे चल के क्या हो गया, सब सेपरेट हो गया, अलग अलग हो गया पीजीटी लेवल पे। ये सब तो आप समझते ही हैं। इसके अतिरिक्त इसमें देखिए क्या है तो कंप्यूटर साइंस है ना, तो एक विषय आपका क्या है, कंप्यूटर विज्ञान भी है, कंप्यूटर साइंस भी है। तो ये 7 विषयों में वैकेंसीज हैं। तो यहाँ पे फिलहाल हम देख सकते हैं कि मानविकी के जो विषय हैं, जो आपके आर्ट साइड के सब्जेक्ट्स हैं, उनकी संख्या बिल्कुल नहीं है, भाषा के अंदर पद नहीं है, अंग्रेजी को छोड़ दिया जाए अगर तो, ठीक है। लेकिन अब ये पद कुल कितने हैं देखो, तो अंग्रेजी में टोटल 2125 वैकेंसीज हैं। गणित में अगर आप देखते हैं तो टोटल 2104 वैकेंसीज हैं। भौतिकी विज्ञान में अगर आप देखेंगे देखिएगा तो 2384 वैकेंसीज हैं और 2221 वैकेंसीज हैं रसायन विज्ञान में, टोटल 2221 वैकेंसी जिसको आप कह सकते हो। और इसके अलावा 723 वैकेंसीज आपको मिलती हैं कहाँ पे, ये मिलती हैं आपको प्राणी शास्त्र में। वनस्पति शास्त्र में आपको 835 वैकेंसीज मिलती हैं टोटल 835। और इसके अतिरिक्त आपको कंप्यूटर साइंस में 1673 वैकेंसीज आपको कंप्यूटर साइंस में। अब टोटल वैकेंसीज की संख्या यहाँ पे पीजीटी लेवल पे कितनी हो जाती है तो 12,065 हो जाती है। तो ये तो बेसिक बात हो गई कि वैकेंसीज। अब इसमें देखिए जो दूसरी जरूरी बात है आपके लिए, सबके लिए, वो क्या है, आवेदन की तिथि। अब आवेदन की तिथि आप सब बच्चे जान तो चुके ही हो, क्योंकि वीडियो लेट आ रहा है, तो आप लोग इस पे कमेंट में ये मत लिखिएगा कि भाई आपने लेट वीडियो डाला। मैंने आपको इसका कारण पहले ही बता दिया लेट वीडियो डालने का, कि पहले हम इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा उत्साहित नहीं थे कि हम इस वैकेंसी पे बहुत काम कर पाएंगे, क्योंकि मैंने बताया कि हमारे ऊपर पहले ही काम का दबाव जो है अधिक था एनवीएस को लेके, क्योंकि उसकी परीक्षा की तिथि एकदम से आपने देखा कि 26 तारीख तक तो फीस जमा की गई है, 25 तक फॉर्म भरे गए और तुरंत उसकी डेट आ गई और 16 से लेकर 20 तारीख में सारी परीक्षाएं हो रही हैं। अब सारी परीक्षाओं में हमारा चलिए बहुत संबंध जो है एलडीसी से नहीं रहता है, क्योंकि हम टीचिंग ओरिएंटेड ही सिर्फ तैयारी कराते हैं। जो हमारी ऑफलाइन कोचिंग होती है, जो ऑनलाइन बैचेज हम आपके साथ शेयर करते हैं, पढ़ाते हैं आपको, या यूट्यूब पे जो हम पढ़ा रहे हैं, उन सब में हमारा पूरा का पूरा फोकस जो है वो तो टीचिंग एग्जाम्स को लेकर रहता है। लेकिन फिर भी भाई 16 के बाद 17 को पीजीटी की परीक्षा है दोनों शिफ्ट में, 18 को पूरी टीजीटी की परीक्षाएं हैं एनवीएस की, और फिर 19 को जो है कुछ जो है पीजीटी के जो पेपर बच जाते हैं 3, उनकी परीक्षा होनी है। तो एटलीस्ट उसमें हम पूरी तरह से क्या है, फोकस्ड हैं। बहुत सारे बच्चे थे जो ऑनलाइन बैच ज्वाइन किए हुए थे, कुछ ऑफलाइन में, तो उस पर हम काम कर रहे थे। तो शुरू में तो हमने थोड़ा सा इसको नज़रअंदाज करने की कोशिश करी, लेकिन आप बच्चों का प्रेम और आप बच्चों का जो सहयोग है उस नज़रअंदाज करने नहीं देता चीज़ों को। कई बार मैसेजेज आ गए, कई बार व्हाट्सएप आ गए कि सर इस पर वीडियो क्यों नहीं डाल रहे हो आप बायस्ड हो रहे हो। तो मैंने सोचा कि नहीं, बायस्ड तो हम है नहीं, तो फिर जब है नहीं तो व्यवहार क्यों ऐसा हो रहा है, उस पर रियलाइज करके फिर हम आपके साथ इस चीज़ को साझा कर रहे हैं। तो आप पहली बात तो इस चीज़ को दिमाग से निकालिएगा कि हम लेट आ रहे हैं, लेट हम अवेयर नहीं है, अवेयर हम पहले हैं, बट कारण है उसके पीछे, वो कारण मैंने आपको जस्टिफाई किया है। बहरहाल अभी भी टाइम है, तो जो बच्चे अवेयर हैं बहुत बढ़िया, लेकिन जो बातें मैं इसमें क्लियर करने जा रहा हूं आगे, वो आप सबके काम की होंगी। जिन्होंने फॉर्म भर दिया होगा उनके भी काम की, कि भाई परीक्षा का पैटर्न क्या होने वाला है, है ना, कब तक ये वैलिडिटी आपकी रहेगी, वो सारी एलिजिबिलिटी क्या है, ये सब पे भी मैं आपको एक एक करके सारी चीजें बताने वाला हूँ। तो थोड़ा सा पेशेंस के साथ इस वीडियो को देखेंगे तो आपको आगे तैयारी का एक मार्ग प्रशस्त होगा, आगे तैयारी करनी कैसे है वो भी चीजें समझ आएंगे। समझ आई बात? देखिए ये तो हो गई वैकेंसीज की बात। आवेदन की जो तिथि है अगर आप देखेंगे तो ऑनलाइन माध्यम से जो है फॉर्म भरे जा रहे हैं, और ऑनलाइन का मतलब सिर्फ ऑनलाइन है ना, तो आवेदन का जो मोड है वो क्या है, ऑनलाइन है, वेबसाइट के थ्रू है। और इसकी तिथि जो है आप सबको पता है कि 9 सितंबर से ये फॉर्म ऑलरेडी भरे जा रहे हैं, शुरू हो चुके हैं। और आज हम लोग जो बात कर रहे हैं, आज हम 10 तारीख को बात कर रहे हैं, तो बहुत लेट भी नहीं है अपनी तरफ से, ठीक है। तो 9 तारीख को से फॉर्म ये ओपन हो चुके हैं 2019 से, और ये भरे जाएंगे कब तक, तो आप देख सकते हो इसको ज़्यादा समय इन्होंने दिया नहीं है, 18 सितंबर 2019 तक का इन्होंने टाइम दिया हुआ है। क्लियर हुआ? तो ये टोटल समय है आपके पास, इसके बीच में आपको ये अपना फॉर्म फिल कर लेना है ऑनलाइन। अगर भर दिया आप लोगों ने कल और आज में तो बहुत सुंदर बात है, नहीं भरा तो अब भर दीजिएगा और देख लीजिएगा कि क्या क्या कैसे कैसे होना है। चलिए अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी नेक्स्ट पॉइंट पे। ये तो हो गया ऑनलाइन आवेदन की तिथि क्या है, क्लियर हुआ बच्चों। अब इसमें जो वेबसाइट है ऑफिशियल इनकी, उसका लिंक आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में शेयर हो जाएगा। ये पूरी डिटेल्ड नोटिफिकेशन का लिंक भी PDF का डिस्क्रिप्शन में शेयर हो जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। और वैसे अगर आप देखना चाहो तो वेबसाइट का जो एड्रेस है इनका URL का, वो क्या है, www.bsebstet BSE और BSTET 2019.in, यानी स्पेशल पर्पज से वेबसाइट बनाई गई है आपके इसी रिक्रूटमेंट के लिए, ठीक है। तो BSEBSTET 2019 TET 2019.in, ये इनका URL है। इस पे आप डायरेक्टली गूगल भी करेंगे तो मिल जाएगा, बिहार स्टेट करके गूगल करिए तो ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। चलिए अब अगले पॉइंट्स पे आते हैं और देखते हैं कि एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है और बाकी एग्जाम का पैटर्न। तो बच्चों अब हम जो बात कर रहे हैं, देखिए अब हम बात कर रहे हैं कि भाई जो परीक्षा का स्ट्रक्चर होगा, जो एग्जाम की संरचना होगी आपकी या परीक्षा की संरचना होगी वो क्या होगी, क्या क्या किस तरीके से आएगा। देखिए तो मैंने आपको बताया था कि पेपर 1 बोलेंगे इसका मतलब हम बात कर रहे हैं किसकी, माध्यमिक शिक्षक की। और अगर हम बोलेंगे पेपर 2 इसका मतलब हम बात कर रहे हैं किसकी, उच्च माध्यमिक शिक्षक की, यानी कि PGT वाली है ना, तो इसको ध्यान रखिएगा। तो जब हम एग्जाम स्ट्रक्चर की बात करेंगे मान लीजिए, तो पेपर 1 की अगर हम बात कर लेते हैं, पेपर 1 का मतलब फिर से यहाँ पे क्या हो गया, 9th and 10th class की जो टीचर्स बनेंगे उनके लिए, ठीक है। तो इसकी जो स्ट्रक्चर होगी एग्जाम की अगर आप देखेंगे तो इसमें टोटल जो प्रश्न होने हैं 150 होने हैं, जिसमें कि आपका जो विषय संबंधित प्रश्न आएगा, जो भी विषय से आप अप्लाई करेंगे, हिंदी से, अंग्रेजी से, संस्कृत से, उर्दू से, या मान लीजिए गणित से, विज्ञान से या सामाजिक विज्ञान से, तो विषय विशेष से जो प्रश्न आएंगे, विषय विशेष विशेष प्रश्न है ना, विषय विशेष से संबंधी प्रश्न, ऐसे कह सकते हैं आप, विषय विशेष से संबंधी प्रश्न जो होंगे आपके, इनकी संख्या कितनी होगी, तो इसकी संख्या होगी 100 क्वेश्चंस होंगे। और बाकी आपका जो शिक्षण कला है, शिक्षण कला को आप क्या कहते हो, आर्ट ऑफ टीचिंग है ना, या फिर टीचिंग एप्टीट्यूड आप कह सकते हो, ठीक है। तो शिक्षण कला या आर्ट ऑफ टीचिंग या टीचिंग स्किल कह लीजिए, टीचिंग कौशल जिसको शिक्षण कौशल कह सकते हो, जो भी कहना चाहो। तो शिक्षण कला और आप इसको क्या कहें, देखिए शिक्षण कला और अन्य दक्षता इन्होंने लिखा हुआ है। अब अन्य दक्षता का मतलब क्या होता है, तो अन्य दक्षता के अंदर कहीं ना कहीं जो बाकी का एप्टीट्यूड टेस्ट हो गया आपका, भाई थोड़े बहुत न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस हो सकते हैं, रीजनिंग हो सकता है, भाषा की दक्षता हो सकती है, इंग्लिश हिंदी आदि, है ना, कि आपको वो कैब आ रही है नहीं आ रही, ग्रामर की चीजें आ रही है नहीं आ रही, शुद्ध अशुद्ध वाक्य आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, पर्यायवाची विलोम शब्द इंग्लिश में भी हिंदी में भी, जैसे कि बाकी परीक्षाओं में पूछा जाता है वो। और थोड़ा सा एप्टीट्यूड का मतलब हो गया कि भाई आपकी न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड कैसी है, आपकी रीजनिंग की एप्टीट्यूड कैसी है, वो सारी चीजें, जनरल अवेयरनेस आपको कितना आ रहा है, current affairs से आप कितना रिलेटेड हो, वो सारी चीजें मिलाकर टोटल कितने प्रश्न हो जाएंगे, 50 प्रश्न। तो कुल प्रश्न कितने हो जाएंगे आपके, टोटल 150 प्रश्न हो जाएंगे, यानी टोटल क्वेश्चंस जो होंगे आपके वो कितने होंगे, 150 होंगे। टाइम कितना मिलेगा अगर देखते हैं तो टाइम आपको टोटल मिलता है इसका 2.5 घंटे का, 2.5 घंटे का टाइम होगा। अच्छा, ये प्रश्न होंगे क्या, कैसे, तो सारे के सारे क्या होंगे, MCQs होंगे, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, 4 विकल्पों वाले मल्टीपल चॉइस होंगे विद 4 डिफरेंट ऑप्शंस। एक ऑप्शन करेक्ट होगा, वही आपको कहीं ना कहीं क्या करना होगा, आप चुनना होगा, राइट। और इसमें देखो एक और बात आती है, नेगेटिव मार्किंग। बच्चे पूछ रहे हैं कि भाई इसमें नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, तो नहीं है, बिल्कुल नहीं है, है ना। तो नेगेटिव मार्किंग इसमें क्या होगी, नहीं होगी, ये आप ध्यान रखेंगे। इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, साफ साफ जो है बोर्ड ने लिख दिया है कि भाई there will be no negative marking. और हर एक क्वेश्चन होगा 1 नंबर का, तो इसका मतलब यही हो गया कि टोटल प्रश्न भी 150 हो गए और कुल अंक भी कितने हो गए, तो यहाँ पे अंकों का जो एक तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी 1 मार्क ईच क्वेश्चन है, तो टोटल अंक भी आपके कितने हो जाएंगे, 150 ही हो जाएंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे देखो क्वालिफाइंग नंबर की, पेपर 1 के लिए फिलहाल हम बात कर रहे हैं। तो क्वालिफाइंग मार्क्स जो होंगे आप देखिएगा, यानी कि किसको सर्टिफिकेट इशू किया जाएगा कि भाई ये जो BSTET है वो पास कर किसने लिया, ये अगर देखा जाए तो जो पेपर 1 यानी कि माध्यमिक शिक्षा है, जिसमें कि 9th और 10th के टीचर्स की बात कर रहे हैं, उसके लिए जो क्वालिफाइंग मार्क्स होंगे, उत्तीर्ण करने के लिए जो न्यूनतम अर्हता अंक होंगे वो कितने होंगे, अगर उसकी बात करी जाएगी तो न्यूनतम अर्हता अंक आप ध्यान रखिएगा यहाँ पे आप सब लोग कि 50% जो है वो रहेगी। इसमें इन्होंने दिया हुआ है सामान्य के लिए 50% और बाकी जितनी भी रिजर्व कैटेगरीज के बच्चे होंगे उनके लिए 45%। तो आप यहाँ पे देखेंगे क्या, जो जनरल कैटेगरी या अनरिजर्व कैटेगरी जिसको आप कह रहे हो, इसके लिए हो जाएगी 50% और अदर जो कैटेगरीज हैं सारी की सारी रिजर्व कैटेगरीज उनके लिए कितनी हो जाएगी, 45%। ये क्वालिफाइंग मार्क्स, मतलब इतना तो चाहिए ही चाहिए। जैसे सीटेट आप देते हो तो कहते हो ना 60% रहेगा तभी पास होगा, तो उस तरीके से देखें तो यहाँ पे कम से कम 50% होना, यानी कि 150 नंबर में से आपका होना चाहिए 75, और जो 45% का कंडीशन है वो किसके लिए, रिजर्व कैटेगरीज के लिए, यानी कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, SC ST जिसको आप कहते हो, और OBC, या फिर जो वहां पे एक अत्यंत पिछड़ा वर्ग है, है ना, वहां पे दो पिछड़ा वर्ग बनाया गया है बिहार में, एक तो पिछड़ा वर्ग और एक हो गया अत्यंत पिछड़ा वर्ग, है ना। तो दोनों ही वर्गों के लिए प्लस जो दिव्यांग वर्ग है उनके लिए भी तो 45% की अर्हता रखी गई है, ठीक। अब इसके बाद देखो क्या होगा, इसमें जो प्रमाण पत्र की वैधता है, जो आपका सर्टिफिकेट इशू होगा क्वालिफिकेशन का, ये सर्टिफिकेट की वैलिडिटी क्या होगी, ये भी एक मन में आपके प्रश्न होगा। जैसे सीटेट में होती है तो सीटेट में कितने साल होती है, 7 साल, तो ये उससे पीछे नहीं है, ये भी 7 साल की वैलिडिटी आपके सर्टिफिकेट को देंगे। यानी एक बार आपने ये परीक्षा क्वालिफाई कर ली 50% से ऊपर अंक लाके, ठीक है, तो आप अगले 7 साल तक ये BSTET की परीक्षा देने की जरूरत नहीं है आपको। जब भी इसके लिए वैकेंसी आएगी आपका नाम कंसिडर किया जाएगा। अगर पहले में ही आ गया, इसी वाले वैकेंसी में आपका नाम आ गया, मेरिट में आप आ गए, मेधा सूची में आ गए, क्वालिफाई करना is not the guarantee of क्या जॉब। जॉब कब मिलेगी कि जिसने भी क्वालिफाई किया उन सभी बच्चों को उठाकर फिर जितनी पोस्ट होंगी विषयवार, उन विषयों के हिसाब से बच्चों की एक मेधा सूची बनेगी, एक यानी कि क्या बनेगी, कट ऑफ तय होगी कि भाई जो टॉप मोस्ट बच्चे होंगे जो कि उस सीट को भर पाएंगे उन्हीं को लिया जाएगा। कुछ बच्चे होंगे जो क्वालिफाई तो कर रहे होंगे 50% से ऊपर नंबर लाके, लेकिन वो सेलेक्ट नहीं भी हो पाएंगे, ऐसा भी हो सकता है। जैसे मान लीजिए कि हम कहें कि भाई कुछ बच्चे हैं जो कि 85% भी स्कोर कर रहे हैं, कुछ हैं जो कि 75% स्कोर कर रहे हैं, कुछ हैं कि भी 65 स्कोर कर रहे हैं, कुछ हैं कि 57 स्कोर कर रहे हैं, 55 स्कोर कर रहे हैं, 52 स्कोर कर रहे हैं, और कुछ हैं कि 50% भी स्कोर कर रहे हैं। अब मान लिया जाए कि भाई यहीं तक में हमें अपनी जितनी सीट है उतने बच्चे मिल गए, तो इसका मतलब क्या हुआ कि क्वालिफाइड तो ये सारे हैं, क्वालिफाइड तो देखो ये सारे बच्चे हो गए, है कि नहीं, ये सब जो है सबके पास सर्टिफिकेट आ गया क्वालिफिकेशन का। लेकिन जैसे सीटेट सब कोई क्वालिफाई करके, सीटेट में तो खैर ये है कि वो पूरी एग्जाम ही एलिजिबिलिटी बेस्ड है, उसके बेसिस पे सिलेक्शन भी नहीं हो रहा, उसके बाद तो उसको एग्जाम देना पड़ता है, इसमें एग्जाम दोबारा नहीं देना आपको। लेकिन हाँ, आपका जो ये क्वालिफाई हो गया, क्वालिफाई तो ये सबने कर लिया, लेकिन सिलेक्शन कितने लोगों का हुआ जी, 57। तो इसकी कट ऑफ क्या निकल के आ जाएगी मान लो बाद में कि ये कट ऑफ आ गई कि भाई सोशल साइंस में 57% की कट ऑफ मान लो गई, तो इसका मतलब ये हुआ कि जितने बच्चों ने 57% या उससे ज्यादा स्कोर किया उनका सिलेक्शन हो गया, और लेकिन 57 से नीचे स्कोर करने वाले जो बच्चे थे 50% तक ये रह गए, लेकिन ये क्वालिफाइड हैं। तो अगली बार जब वैकेंसी आएगी मान लीजिए, और उस बार अगर मेरिट डाउन जाएगी तो आपका नाम उसमें आएगा, ठीक है। तो 7 साल तक ये वैलिड रहेगा, ये मतलब है कहने का। फिलहाल ये है कि आपको हाईएस्ट नंबर लाने हैं, इसका मतलब यही हुआ कि सिर्फ क्वालिफाई करना यहाँ पे नहीं चलेगा, आपको मैक्सिमम मार्क्स लेके आना है ताकि आप मेरिट में आए और आप फाइनल जॉब लेकर यहाँ से जाएं। तो एक तो ये भी सिलेक्शन प्रोसीजर का पॉइंट है जो आपको क्लियर हो गया होगा मेरे ख्याल से। तो आपका यहाँ पे टारगेट सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाई करना नहीं है, मिनिमम मार्क्स लाना नहीं है, ये तो लाना ही लाना है, नहीं तो इसके बाद तो मतलब ही नहीं बनता है। लेकिन हाँ, इतना लाने का मतलब जॉब भी नहीं है, इसको लाने के बाद आपको मेरिट में भी आना है। तो मेरिट में आने का मतलब क्या हो गया कि भाई हाईएस्ट नंबर लेके आइए, आप कोशिश करिए कि 150 में से आपके 115, 120, 125 जितने आ सके उतने आए, 110, 115 आए कम से कम, है ना। तो ये कोशिश रखनी है। और सीट जितनी होगी, जैसी होगी, जितने बच्चे होंगे उसके हिसाब से फाइनल निर्धारण होगा, रिजर्व कैटेगरीज को ध्यान में रखते हुए सारी चीजों को। तो ये तो हो गई आपकी किसकी बात, परीक्षा की संरचना और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है उसकी बात। अब इसमें क्या बात आती है, देखिए एक बात आती है इसमें बच्चे पूछते हैं क्या कि जी आपकी एलिजिबिलिटी क्या। तो एलिजिबिलिटी को लेकर जहां तक सवाल है तो उसमें एक चीज मैं आपको बता दूं कि नॉर्मली एलिजिबिलिटी जो है वो पेपर, अच्छा इसमें पेपर 2 का स्ट्रक्चर क्या होगा ये भी बात है। तो पेपर 2 का स्ट्रक्चर बेटा जो है वो अलग नहीं है, पेपर 2 का स्ट्रक्चर भी लगभग लगभग सेम ही है। पेपर 2 में भी आपके इसी तरीके से अगर आप देखेंगे पेपर 2, तो पेपर 2 जो आपका है स्ट्रक्चर की बात अगर हम कर रहे हैं 11th and 12th की क्लास की, तो ये भी संरचना एक ही है, इसी तरीके से है। यानी यहाँ पे भी विषय विशेष से संबंधित प्रश्न आ जाएंगे 100 और आपका शिक्षण कला और अन्य दक्षता आ जाएगी 50, टोटल कितने हो जाएंगे 150 प्रश्न, ठीक है। और कुल अंक कितने हो जाएंगे 150 अंक। और इसी तरीके से इसमें भी आपका जो है क्वालिफाइंग मार्क्स जो होंगे वो इतने ही होंगे, 50% और 45%। टाइम 2.5 घंटे का ही होगा, एक ही दिन परीक्षा होगी, जिसमें पहली पाली में अगर आप देखेंगे फर्स्ट जो समय होगा पहले शिफ्ट में, यानी 10 बजे से लेकर 12:30 बजे तक, उसमें पेपर 1 हो जाएगा 9 10th के लिए, और उसी दिन आपकी जो है 2 बजे से लेकर 4:30 बजे तक 2.5 घंटे की परीक्षा हो जाएगी पेपर 2 की। ये स्ट्रक्चर होगा। तो बच्चों अब हम बात कर रहे हैं कि भाई जो ये Bihar secondary teacher eligibility test है, BSTET जिसको आप कह रहे हो, पेपर 1 या पेपर 2 9 से लेकर 12 तक का, इसमें क्या एलिजिबिलिटीज हैं। देखिए तो सबसे पहली बात तो ये समझिए कि ये सारी एलिजिबिलिटीज जो हैं इसमें उसकी कट ऑफ डेट क्या है, यानी कि किस तारीख तक ये इवेल्युएशन होगा कि भाई अगर एज की बात है मान लीजिए तो किस तारीख तक एज गिनी जाएगी, किस तारीख तक आपके पास सारी क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, डिग्रीज होनी चाहिए या रिजल्ट अनाउंस होना चाहिए। तो सबसे पहली चीज कट ऑफ डेट क्या है। तो कट ऑफ डेट एलिजिबिलिटीज को पूरा करने की जो है वो इन्होंने दी हुई है क्या, 1 अगस्त 2019। ठीक। तो कई एग्जाम्स में क्या होता है कि जो क्लोजिंग डेट होती है फॉर्म भरने की उसको ले लिया जाता है, जैसे NVS में भी वही ले लिया था, DSSB में भी इस बार जो वैकेंसी आई है अभी जो कि आपकी 16 तारीख से मतलब फॉर्म भरे जाएंगे और अगले 15 अक्टूबर तक भरे जाएंगे। CGS के बैच भी 16 तारीख से शुरू हो रहे हैं आपके DSSB PRT special batches. तो बहुत सारे बच्चे हैं उसमें जो एनरोल कर चुके हैं, लगभग लगभग I think कल तक का डेटा हमारा करीब करीब 250 से ऊपर बच्चों का है जो ऑलरेडी एनरोल कर चुके हैं DSSB PRT online batch के लिए। ऑफलाइन बैच के लिए एडमिशन चालू है, वो 15 तारीख तक सेमिनार होगा और उसमें जितने भी एडमिशन हो जाएंगे 16 से ऑफलाइन में भी साकेत में आपके सेंटर पे बैच DSSB special भी चल रहे हैं। तो उसकी अगर हम बात करेंगे तो उसमें भी उन्होंने कट ऑफ डेट क्या लिया हुआ है, कट ऑफ डेट लिया हुआ उन्होंने 15 अक्टूबर की, जो last date of the filling the form है। लेकिन यहाँ पे इन्होंने ऐसा नहीं किया, इन्होंने क्या कर दिया, यूपीएससी वाला रूल फॉलो कर लिया। यूपीएससी जनरली देता है कि भाई 1 जनवरी को या आपके 1 जुलाई को इस तरीके का, तो इन्होंने 1 अगस्त ले लिया, ठीक है। तो 1 अगस्त तक आपकी जो है एलिजिबिलिटी सारी क्या होनी चाहिए, पूरी होनी चाहिए। कई बार 1 अगस्त ले लिया जाता है पीसीएस वगैरह में, यूपीएससी के द्वारा भी अलग अलग एग्जाम्स में डेट अलग अलग रखी जाती है। तो यहाँ पे कट ऑफ डेट क्या है, 1 अगस्त 2019, ये जरूर ध्यान रखेंगे बच्चे। ऐसा नहीं कि भाई आपने फॉर्म भर दिया और आपकी एलिजिबिलिटी जो है 1 अगस्त को ना पूरी हो कि आप सोचो कि जी 19 सितंबर को पूरी हो रही है तब भी मैं एलिजिबल हूँ। जी नहीं, आपका 1 अगस्त तक जो है सारी की सारी एलिजिबिलिटीज क्या होनी चाहिए, बिल्कुल पूरी होनी चाहिए, कंप्लीट। अब होगा क्या देखो, तो पेपर 1 के लिए अगर हम बात करते हैं सबसे पहले तो, और पेपर 2 के लिए भी बात कर लेते हैं। देखो अलग अलग बात करने से क्या फायदा, एक साथ कर लेते हैं क्योंकि चीजें एक जैसी हैं। तो पेपर 2 यानी कि 11 12th, paper 1 यानी कि आपकी 9 10th। Paper 1 और उसके लिए दोनों के लिए क्या है कि भाई भारत का नागरिक होना चाहिए बच्चा, और क्या होना चाहिए, बिहार का भी नागरिक होना चाहिए। क्या भारत का नागरिक हो और क्या कहूं मैं, बिहार का नागरिक कह दूं क्या? बिहार में भी नागरिकता मिलती है लोगों को अलग से? नहीं, बिहार का निवासी होना चाहिए। नागरिक तो एक ही ना होगा, वो भारत का ही होगा। अब तो जम्मू का भी कोई नागरिक नहीं होगा, अब वो भी भारतीय नागरिक ही कहलाएगा। पहले जम्मू कश्मीर ऐसा राज्य था बेटा, देखो current affairs का क्वेश्चन भी है और कंसेप्ट का, कॉन्स्टिट्यूशन का, कि पहले एकमात्र भारत में राज्य था एक तरीके से 5 अगस्त के पहले, है ना, 5 अगस्त या हाँ 5 अगस्त के पहले, जो कि ऐसा राज्य था जहां पे दोहरी नागरिकता थी, यानी कि डुअल सिटीजनशिप था, कि वहां का नागरिक एक तरफ तो भारत सरकार का नागरिक तो था ही, भारत मतलब देश का नागरिक तो था ही, जो भारत सरकार से नागरिकता प्राप्त होती है या संविधान से प्राप्त होती है आर्टिकल 11 से, और दूसरी तरफ वो जम्मू कश्मीर के संविधान होने की वजह से, जम्मू कश्मीर स्वतंत्र एक तरीके से व्यवस्था होने की वजह से वहां का भी नागरिक होता था। लेकिन जैसे ही ये एक तरीके से जब हमने आर्टिकल 35A और हमने जो है 370 हटाया, स्पेशल स्टेटस जो था, अलग प्रोविजंस थे जो, तो उसके बाद क्या हो गया कि अब एक ही नागरिकता कहीं ना कहीं हो जाएगी, दो नागरिकता का भी सवाल समाप्त हो जाएगा। तो अब ये ध्यान रखना, ये बहुत छोटी बात है, लेकिन आपको एक सवाल यहाँ से तैयार हो गया। भारत का नागरिक होना चाहिए बच्चा जो भी अप्लाई करेगा, तथा बिहार का क्या होना चाहिए, निवासी होना चाहिए। तो ये बात देखो थोड़ा सा कुछ लोगों को नागवार गुजरेगी कि भाई सिर्फ बिहार वाले ही फॉर्म भरेंगे, तो क्यों नहीं भरेंगे बिहार वाले? बिहार वालों को बाहर जो है लोग कहते हैं कि बिहारी है, अब बिहारी अपनी ताकत दिखाएंगे, है ना, जॉब लेंगे, मेहनत कर रहे हैं, और वैसे भी देश में उनकी ताकत दिख रही है, ऐसा कुछ नहीं है, है ना। जहां बिहार वाले हैं वहीं तरक्की है, जहां बिहार नहीं वहां तरक्की नदारद, क्योंकि सारी तरक्की में सबसे जो रूट कॉज है, रूट दो चीजों का होता है। देखो, एक होता है कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर वहां का, और इंफ्रास्ट्रक्चर भी दो होता है, एक तो होता है कि सॉफ्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, एक होता है हार्ड इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी कि भौतिक संरचना कह लीजिए, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर कह लीजिए। फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो यूपी बिहार के जो लेबरर्स हैं, जो श्रमिक हैं, जो एक तरीके से हम जिसको कहते हैं कि भाई कर्मदाता हैं, उनके ही हाथों का कमाल है कि उन्होंने बड़ी बड़ी बिल्डिंगें तुम्हारी खड़ी कर दी हैं, जिसके अंदर बैठ के तुम जो है अपने सपने बुन रहे हो। और दूसरी तरफ अगर हम सॉफ्ट इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, इंटरनेट की बात करें, कंप्यूटर की बात करें, हम जो तरक्की की बात करें, टेक्नोलॉजी की बात करें, इंजीनियरिंग की बात करें, डॉक्टरी की बात करें, तो उसमें कौन से हमारे बिहार के लाल कम है? तो वहां पे भी तो बिहारियों का जलवा है। तो भैया हम बिहारी सब पे भारी वाली बात है। हालांकि मैं यूपी से हूँ, लेकिन यूपी और बिहार कुछ नहीं होता, सब एक हैं, है ना, भारतीय हैं और भारतीय होकर गर्वान्वित होना चाहिए, अपने स्वाभिमान के साथ जीना चाहिए, इस चीज को मैं स्वीकार करता हूँ। तो ये बात समझने वाली है कि भाई इसको लेकर किसी को बुरा मानने की कोई आवश्यकता नहीं है, खराब लगने की कोई जरूरत नहीं है। भाई हर राज्य जो है सबसे पहला दायित्व अपने राज्य के लोगों को नौकरी देने का रखता है और रखना भी चाहिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं। यूपी में भी आप देखेंगे तो वहां पे कहते हैं कि भाई 5 साल का कम से कम अधिवास होना चाहिए वहां का, भर तो कोई भी सकता है, लेकिन अगर पिछले 5 साल से वहां पे आप रह रहे हो तो आप भरो। तो ठीक वही बात यहाँ पे भी आ गई, जिनका निवास स्थान है चाहे वो जहां के भी हो, तो ऐसा नहीं कि ये बिहार के बाहर जन्म स्थान के आधार पर भेद कर रहे हैं। आर्टिकल 15 कहते हैं कि जन्म स्थान के आधार पर भेद नहीं होना चाहिए, ये भी नहीं कर रहे, कह रहे हैं कि निवासी होना चाहिए आपको। भाई आप वहां पर रहिए, अगर आप वहां पे पिताजी आपके महाराष्ट्र के थे या कहीं और के थे, वहां जाके रह रहे हैं पिछले 50 साल से, 15 साल से, 20 साल से, तो आप वहीं के निवासी माने जाओगे, तो आप बिल्कुल एलिजिबल हो। ये समझने वाली बात थोड़ी सी है ना, बुद्धि लगाना इसमें, परेशान नहीं होना, ठीक है। दूसरी बात क्या है देखो, तो जो भी आप भर रहे हो ना, अगर पेपर 1 भर रहे हो, देखो यहाँ पे देखो ऐसे कर लेते हैं, इसको यहाँ पे कर लेते हैं सेम, यानी कि बिल्कुल यही बात यहाँ पे भी लागू हो जाएगी। दूसरी बात देखो क्या है, तो अगर आप यहाँ पे पेपर 1 के लिए अप्लाई कर रहे हो, यानी कि यहाँ पे ग्रेजुएशन बेस पे है ये, तो आप यहाँ पे क्या कहोगे कि आपका जो ग्रेजुएशन होना चाहिए संबंधित विषय में, graduation in concern subject, जो भी विषय से आप अप्लाई करोगे उसके अंदर आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए और 50% मार्क्स के साथ होना चाहिए, ठीक। और यहाँ पे क्या होना चाहिए भाई, तो यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए, पीजी होनी चाहिए, परास्नातक होना चाहिए, और यहाँ पे भी कितने परसेंट मार्क्स के साथ होनी चाहिए, 50% मार्क्स के साथ होनी चाहिए। अब इसमें क्या है, रिलैक्सेशन जो है 5% का मिलेगा जो रिजर्व कैटेगरीज के बच्चे होंगे, किसमें, परसेंटेज में रिलैक्सेशन कितने का मिल जाएगा, 5% का मिल जाएगा। किसमें, क्वालिफिकेशन में, है ना। जो भी शैक्षिक अर्हता है उसके जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं उसके अंदर आपको क्या मिल जाएगा, 5% का रिलैक्सेशन, वो यहाँ पे भी अप्लाई हो जाएगा, सेम कह लीजिए इसको भी, ठीक। प्लस और क्या चाहिए दोनों जगह, बीएड दोनों जगह चाहिए। देखो बीएड यहाँ भी चाहिए और बीएड यहाँ पे भी चाहिए होगा। तो ये सब चीजें 1 अगस्त तक पूरी होनी चाहिए। यहाँ पे बस एक कंडीशन एक्सेप्शन है, क्या है एक्सेप्शन, कि जो कंप्यूटर साइंस है इसमें बीएड नहीं चाहिए। कंप्यूटर साइंस में क्या होगा, बीएड की आवश्यकता नहीं होगी, दूसरी जो कंडीशन है वो पूरी होनी चाहिए। कंप्यूटर साइंस में बीएड नहीं। और इसमें जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है वो भी सिर्फ सिंपल प्लेन पीजीटी नहीं, पीजी नहीं, ध्यान रखना है। अलग अलग इन्होंने ऑप्शन दे रखे हैं, डो एक से ए लेवल है तो भी है ना, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है उसके साथ साथ, या फिर बीटेक है या बैचलर इन इलेक्ट्रॉनिक्स है, कंप्यूटर साइंस में बीटेक है मतलब IT में या कंप्यूटर साइंस में किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, या कोई इक्विवेलेंट डिग्री है या डिप्लोमा है किसी इंस्टीट्यूशन या यूनिवर्सिटी से जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हो। ऐसे करके मल्टीपल ऑप्शंस हैं, उनमें से कोई एक ऑप्शन अगर आपका पूरा होता है तो आप नोटिस देख लीजिएगा, पीडीएफ में डाल दूंगा, वहां से चेक कर लीजिएगा, ठीक है, ये बात। और बीएड जो है दोनों में चाहिए होगा, ये ध्यान रखेंगे। और एक चीज और इन्होंने कंडीशन डाल रखी है कि भाई कोई अगर सोचे कि उसने एमएड कर रखा है, मतलब एमए इन एजुकेशन कर रखा है, ठीक है, एमए इन एजुकेशन कर रखा है, तो एमए इन एजुकेशन को जो है मतलब एमए इन एजुकेशन इस तरीके से आप समझिए, एमएड ना समझ के क्या समझिए, एमए यानी कि मास्टर्स डिग्री ले लिया है, मास्टर ऑफ आर्ट्स कर लिया है एजुकेशन सब्जेक्ट के साथ, बहुत सारे बच्चे करते हैं, तो इसको ये बीएड के बराबर नहीं मानेंगे, तो ये बच्चे एलिजिबल नहीं माने जाएंगे। बीएड अगर करा है तभी एलिजिबल हो आप। अगर आपने एमए इन एजुकेशन किया हुआ है तो ये बीएड के बराबर नहीं है। देखो मैंने इक्वल करके क्या कर दिया, उसको काट दिया। It should not be treated as equivalent to BEd. तो ये ध्यान रखेंगे कि बीएड के बेसिस पर अर्हता बनेगी, एमए इन एजुकेशन के बेसिस पर अर्हता बेटा नहीं बनेगी। किसमें, ना तो पीजीटी में, ना तो मतलब इसमें 9 10th वाले में, है ना। तो ये भी ध्यान रखना, सेम है ये भी बात। अच्छा, और कुछ चीजें हैं इसमें जो कि बहुत इस अलग नहीं है, बहुत सामान्य सी बातें हैं। नियमावली वगैरह इनकी जो है कि भाई विभागीय अधिसूचना संख्या 1142 दिनांक 1/7/2019 1/2/2019 के आलोक में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद NCTE जो है उसके विनियम 2014 के तहत इंजीनियरिंग से स्नातक जिसमें विज्ञान और गणित की विशेषज्ञता हो, बीएड की अर्हता धारण करते हो, ऐसे अभ्यर्थी पेपर 1 के तहत विज्ञान और गणित विषय के लिए माध्यमिक शिक्षक के लिए अभ्यर्थी माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2009 में सम्मिलित हो सकते हैं। मतलब कुछ स्पेशल प्रोविजन हैं गणित और विज्ञान के शिक्षकों के लिए NCTE के नॉर्म्स वगैरह के अकॉर्डिंग, तो वो आप एक बार डिटेल में अपने अपने विषय से संबंधित देखेंगे तो ज़्यादा बढ़िया है, नहीं तो यहाँ पे तो सारी बात करने का कोई मतलब नहीं निकलेगा, है ना।
तो ये बात समझ आ गई सबको कि भाई आपका सब्जेक्ट में क्या होना चाहिए, स्नातक, और साथ में आपका क्या होना चाहिए, बीएड। बाकी अब गणित के लिए, विज्ञान के लिए, थोड़ा सा सामाजिक विज्ञान के लिए आप देख लेंगे विषयों की क्या कंडीशंस हैं, वो भी आप समझ लीजिएगा। विज्ञान में जैसे 9, 10th के लिए उन्होंने दे रखा है कि भाई स्नातक स्तर पर यानी ग्रेजुएशन लेवल पर आपका क्या पढ़ा होना चाहिए, जूलॉजी भी, बॉटनी भी, केमिस्ट्री भी, है ना, और साथ में बीएड होना चाहिए। अगर आप इंजीनियरिंग से स्नातक हैं तो इसमें विज्ञान की विशेषज्ञता होनी चाहिए और बीएड होना चाहिए आपका, तो आप साइंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गणित में क्या है कि ग्रेजुएशन लेवल पर आपकी फिजिक्स होनी चाहिए, मैथ होनी चाहिए, केमिस्ट्री होनी चाहिए और साथ में बीएड। अगर आप इंजीनियरिंग से ग्रेजुएट यानी बीटेक वगैरह हो तो उसमें आपकी गणित की विशेषज्ञता जरूर होनी चाहिए। तो इस तरीके से इन्होंने मतलब व्यवस्था बना रखी है, जैसे केवीएस भी अपना अपना कंडीशन डालते हैं सेम। सामाजिक विज्ञान में इन्होंने कह दिया कि भाई आप जो है इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र में से किसी दो विषय में उत्तीर्ण होने चाहिए ग्रेजुएशन लेवल पे, ठीक है ना, और एक विषय जो है इतिहास या भूगोल जरूर हो। तो मतलब कहीं ना कहीं एनसीटीई के नॉर्म्स को ये भी देखो फॉलो करते चल रहे हैं अब स्टेट वाले भी, क्योंकि यही कंडीशन कहीं ना कहीं एसएसटी के लिए केवीएस और एनवीएस की भी है, तो सेम सेम कंडीशन ये अप्लाई कर रहे हैं। तो आप ये कह सकते हो कि धीरे धीरे मानकीकरण परीक्षा का पूरे देश के स्तर पर होता जा रहा है, जो कि एक अच्छा संकेत है, अच्छी बात है, कोई इसमें गलत बात नहीं है। और इसमें अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करेंगे तो क्या बात कर सकते हैं, मेरे ख्याल से तो कंप्लीट है बात, है ना। एलिजिबिलिटी के बारे में भी प्रमाण पत्र की वैधता का मैंने आपको बता ही दिया, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा मैंने आपको बता ही दिया कि भाई मेरिट निकलेगी, ठीक। और इसमें देखो जो खंड 2 है आपका, यानी कि अन्य दक्षता जो दिया हुआ है इन्होंने, है ना, उसमें अगर बात करेंगे तो शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य 2 खंड में होगा। अच्छा, ये सब तो बात हमने कर ली, ठीक है ना, सारी बातें आपने कर ली इसमें। और क्या रह गया इसमें बाकी देखिए, अब ये सारी बातों को समझने के बाद बच्चों देखना, इसमें थोड़ा सा ना डिटेल्ड इन्होंने इंस्ट्रक्शंस दे रखा है, कैसे फॉर्म भरना है, कैसे क्या करना है, किस साइज में आपका फोटोग्राफ होना चाहिए, हस्ताक्षर, तो वो सब मैं यहाँ डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, वो आप यहाँ से देख लेंगे। किसी कोई दिक्कत होगी तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो, हम आपको इसके बारे में अपडेट कर देंगे, ठीक है। परीक्षा शुल्क आप देख रहे हो कि भाई सामान्य और पिछड़ा वर्ग और अंत्यत पिछड़ा वर्ग के लिए पुरुष महिला दोनों के लिए 500 है पेपर 1 के लिए या पेपर 2 के लिए, और दोनों के लिए जो एलिजिबल है वो 800 फीस जमा करेगा, ठीक है। और जो शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य अनुदेशक की योग्यता परीक्षा है उसके लिए 500 है। अनुसूचित जाति, जनजाति और दिव्यांग के लिए जो है यही फीस 300 है एक पेपर के लिए किसी की, और दोनों पेपर के लिए करने पे 500 रुपया, 100 रुपये का डिस्काउंट है कहने का मतलब, ठीक है। और ऑनलाइन होगा सारा कुछ, ये सब आपको पता ही हो गया। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस है जिसको आप जरूर फॉर्म भरते समय पढ़ लेंगे और आप देख लेंगे कि किस तरीके से फॉर्म भरना है, ताकि फॉर्म भरने में कोई गलती कम से कम आप ना करें, ये ध्यान रखें। और एक वैकेंसी इसमें जो है आपकी शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य अनुदेशक के लिए भी है इसी में कंबाइंड, तो उसके लिए भी इसमें डिटेल्स दे रखी हैं। तो इतना काफ़ी है आपके लिए इस वैकेंसी के बारे में। काफ़ी बच्चे इसके बारे में पूछ रहे थे तो मैंने सोचा इसको डिस्कस कर दिया जाए। अब इसमें जहाँ तक बैचेज की जानकारी का सवाल है, कई लोग ये भी पूछ रहे हैं कि भाई आप इसके लिए बैच चलाओगे कि नहीं ऑनलाइन, तो इसके लिए हमारे पास कई सारे सब्जेक्ट्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं। उसमें आपको वीडियो कोर्स और लाइव क्लासेस दोनों ही तरह से क्लास मिलेगी, जिसमें कि जो कंटेंट है आपको ऑलमोस्ट वीडियो कोर्सेज के रूप में मिल जाएगा आपको, जिसको आप देखेंगे। और उसका एक शेड्यूल प्रॉपर बन जाएगा जिसमें कि आपको हम बताएंगे कि किस किस दिन लाइव क्लासेस हुआ करेंगे और उन लाइव क्लासेस में दी जो पहले से वीडियो क्लासेस अपलोडेड हैं उसके बारे में revision class plus practice sessions ज़्यादा कराए जाएंगे, आपके डाउट्स क्लियर किए जाएंगे। तो इस तरीके से हमारे पास एक लाइव ऑनलाइन बैच होगा जिसमें video classes plus live classes दोनों की फैसिलिटी होगी। उसके लिए जो जानकारी आपको चाहिए वो आपको यहाँ पे जो नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं उन नंबर्स में निश्चित रूप से आप कॉल करके या ज़्यादा बेहतर है व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं अपने अपने विषय से संबंधित। ठीक है, तो हिंदी, अंग्रेजी या जो भी विषय आपके हैं, मैथ वगैरह, साइंस वगैरह, उसके बारे में आप पूछ सकते हैं और आप बैचेज भी ज्वाइन कर सकते हैं। एक बार आपका ये फॉर्म 18 तारीख तक भरा जाएगा, उसके बाद 20 तारीख के आसपास हम इसमें बैचेज आपके लिए क्या कर देंगे, ओपन कर देंगे। इसके बारे में और जानकारी अगले किसी वीडियो में आपको प्रोवाइड करेंगे, या फिर आपको जो व्हाट्सएप नंबर दिए जा रहे हैं इन व्हाट्सएप नंबर्स पे सारे डेडिकेटेड जो आपके कोऑर्डिनेटर्स हैं उनको आप कॉल करिएगा, जानिएगा। वेबसाइट पर आप क्लिक करके वहाँ पर विजिट करते रह सकते हैं। और तमाम सारी क्लासेस हमारे यूट्यूब चैनल पे हैं, इसी चैनल पे हैं, जिसको आप देख के समझ सकते हैं कि हम कैसे आपको पढ़ा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। और आगे जो और vacancies हैं डीएसएसबी की, केवीएस की या सीटेट की, बिहार टेट की, जो जूनियर क्लासेस के लिए हैं, उन सब के बारे में भी आप हमसे जुड़ सकते हैं लगातार। तो बने रहिए साथ में, सीखते रहिए। और कहीं कोई समस्या रह गई हो, इसमें कुछ छूट गया हो, तो आप निश्चित रूप से नीचे कमेंट लिखिए और कमेंट में पूछिए। हम आपको कोशिश करेंगे कि सारे आपके समस्याओं का समाधान करें। नहीं कर पाएंगे तो अगले वीडियो में करेंगे, लेकिन करेंगे। ठीक है, तो आप जरूर इसको जो है करिएगा। और अगर कहीं आपको लगता है कि इस वीडियो को शेयर करना चाहिए अपने दोस्तों के साथ जिनको इस चीज़ के लिए जानकारी नहीं है, तो आप जरूर उसको करिएगा। उसमें अपने आप को रोकने की कोई आवश्यकता आपको नहीं है, क्योंकि sharing is caring. Thank you so much. मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप खुश रहिए और अच्छे से पढ़ते रहिए।